हेलो गाइस, मैं हूं Shubham, स्वागत है आपका इस नए वीडियो पे। आज के हम वीडियो में बात करने वाले हैं कराउजल एड्स के बारे में। फेसबुक एड में कैसे आप कराउजल एड बना सकते हैं, आप हाई सीटीआर ले सकते हैं कराउजल एड के थ्रू और आप कम से कम कॉस्ट में। आज मैं आपको कराउजल एड एक्सप्लेन करने वाला हूं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, बिल्कुल मिस ना कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये बता दूं कि फेसबुक एड की सीरीज आप लोगों ने मुझे फॉलो करी, आप लोगों ने सपोर्ट किया, उसके लिए आपको thank you. अब मैं गूगल एड्स की सीरीज भी स्टार्ट कर चुका हूं, उसे भी सपोर्ट कीजिएगा। अगर आप गूगल एड्स सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ Like कर दिया, ताकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए और और नई नई चीज़ें लाता रहूँगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अपने एड मैनेजर पर आ चुका हूँ। ये मेरे एक, एक अकाउंट है। मैं यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। Then यहाँ पे मैं कोई भी ऐड ले लूँगा, सभी में कराउजल ऐड आप बना सकते हैं। मैं lead generation का ऐड लेता हूँ। Then यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे अभी कोई नाम वगैरह चेंज करने वाला हूँ नहीं, ठीक है, क्योंकि अभी चीज़ें टेस्टिंग के लिए आपको बता रहा हूँ। मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, then फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन आएगा, ये देखिए कराउजल, ठीक है। तो कराउजल एड इसको मैं क्लिक करता हूँ। अब देखिए कराउजल एड क्या होता है, आपको पता, आपको भी पता है कराउजल एड क्या होता है। यहाँ पे हम जो है स्क्रॉल कर सकते हैं, ठीक है जी, अपने प्रोडक्ट को स्क्रॉल करा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि ये हमारा पेज है, ठीक है जी। अब यहाँ पे आ, मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे लाऊं तो देखिए ये हमारा यहाँ पे एक ऐड आएगा, then इसको स्क्रॉल करेंगे अगेन एक ऐड आएगा, स्क्रॉल करेंगे अगेन एक ऐड आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने मल्टीपल सर्विस, जब आपका मल्टीपल सर्विस है तब आप इसको मल्टीपल सर्विस दिखा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो ये जो पेज है वो रिस्ट्रिक्ट हो चुका है, इसमें मैं ऐड रन नहीं कर सकता हूँ, ठीक है जी। यहाँ पे मैं ऐड इमेज पे क्लिक करता हूँ, then यहाँ पे अभी के लिए मैं कोई भी एक ऐड ले लेता हूँ, यही ऐड ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। Then इसको मैं ऐड करता हूँ, ये देखिए हमारा ऐड हो गया। सेम वही चीज़ मैं क्या करूँगा, सेकंड वाले पे क्लिक करके यहाँ पे फिर से ऐड इमेज करूँगा और मैं यहाँ पे ये इमेज लेता हूँ, कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए सेकंड हो गया। थर्ड वाले पे मैं ऐसे ही कर सकता हूँ। ऐसे करके आप टोटल दस इमेजेस ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और हर इमेज में आप पर्टिकुलर हेडलाइन, पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन आपका ऑप्शनल होता है, नहीं देंगे तब भी चलेगा, लेकिन आपको हेडलाइन देना जरूरी है, ठीक है। इस तरह से ऐड मीडिया पर क्लिक करके ऐड मीडिया, ऐड मीडिया और ऐड मीडिया, इस तरह से मैं और ऐड कर सकता हूँ, जितना चाहे उतना ऐड कर सकता हूँ, ठीक है जी। इससे क्या होता है, आपके जो क्लिक्स हैं वो आने के चांसेस काफ़ी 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 ज़्यादा बढ़ते हैं, क्योंकि आप मल्टीपल चीज़ें बता रहे हैं और लोगों को स्क्रॉल करना थोड़ा सा पसंद है, ठीक है जी। सो गाइस, नीचे यहाँ पे आप देख सकते हो automatically show the best performing card first, ठीक है। इसको कार्ड्स नाम जो है देता है गूगल फेसबुक। यहाँ पे क्या लिखा हो, automatically show the best performing, मतलब अगर आपने दस स्लाइडर बनाई है, इस दस स्लाइडर में अगर आपका कोई एड बेस्ट परफॉर्म कर रहा है तब क्या करेगा, ऑटोमेटिकली जो बेस्ट परफॉर्म कर रही है उसको फर्स्ट में रखेगा, ताकि लोग फर्स्ट को अच्छे से देख के आप आगे का स्क्रॉल करें, आपके आप प्रोडक्ट को आगे के स्क्रॉल करें।
इस तरह से अगर आप रखना चाहते हो तो आप इसको ऑन कर सकते हो। कभी-कभी ऐसा होता है आप सीक्वेंस वाइज बनाते हो, ठीक है जी, कि पहले को देखिए फिर दूसरे को देखे तीसरे को देखे, सब एक दूसरे से रिलेट होते हैं। इस केस में हम इसको ऑफ करते हैं। अगर सारे आपके कैरोसेल सारे अलग अलग हैं तब आप इसको ऑन कर सकते हैं। जैसे कि प्रोडक्ट केस में हो गया, सारे प्रोडक्ट अलग अलग है तब आप इसको ऑन कर दो, जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है वो प्रोडक्ट पहले दिखाई देगा, ये ऑटोमेटिकली सेट होता है, ठीक है जी। तो मेरी जो सर्विस है, मैं जब सर्विस प्रोवाइड करता हूँ तब मेरे सर्विस में क्या होता है, मैं सीक्वेंस वाइज बनाता हूँ कि इसके बाद इसको ये देखना है, इसके बाद ये देखना है, तो मैं इसको हमेशा ऑफ रखता हूँ। लेकिन प्रोडक्ट केस में आपको इसको ऑन रखना है ताकि आप अच्छे से अच्छे रिजल्ट ला पाओ। प्राइमरी टेक्स्ट का ऑप्शन आता है यहाँ पे, यहाँ पे आप प्राइमरी टेक्स्ट आप हमारा शो होता है, आप प्राइमरी टेक्स्ट को भी लिख सकते हैं। ऐड ऑप्शंस, अगर और आपको प्राइमरी टेक्स्ट चेक टेस्ट करनी है तो यहाँ पे अप टू फाइव आप ऐड कर सकते हैं। कॉल टू एक्शन बटन, देखिए हर इंडस्ट्री में ना अलग अलग कॉल टू एक्शन वर्क करता है, ठीक है जी। जैसे कि साइन अप हो गया, गेट कोट हो गया, साइन अप हो गया। अब नाम देखते ही यूजर भाग जाता है यहाँ पे कि साइन अप कराएगा यार, मुझे ऐड करना पड़ेगा ये सारी। अगर मैं वहीं ऑफर की ऑफर लेके चलूँ तो हाँ, उसे लगता है कि अंदर कुछ ऑफर मिल सकता है, ये जो ऑफर मिल रहा है उसको लेने के लिए लिमिटेड पीरियड टाइप से बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे गेट कोड, अगर आपको कोटेशन भेजना है, थोड़ा प्रोफेशनल चीज़ों में आता है गेट कोड अगर लिखते हैं तो हर का अलग अलग यूज़ है। बुक नाउ, अगर डायरेक्टली उसको परचेज करना है या बुक करना है तब उसके लिए कर सकते हैं। अगर आपको कोई फॉर्म फिलअप कराना है अपनी वेबसाइट पे तब अप्लाई नाउ के लिए आप कर सकते हैं, ठीक है जी। तो इसका हर किसी का अलग अलग यूज़ है। यहाँ पे आप क्रिएट फॉर्म कर सकते हैं, ये आपका lead generation फॉर्म है। अगर आप चाहते हैं lead generation फॉर्म के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, ऑलरेडी वैसे वीडियो मैंने बना रखा है बट वो वीडियोस बीच बीच में कहीं पे हैं, ठीक है, मतलब हमारे पूरे एक एड्स के वीडियो के बीच में है। अगर आप चाहते हैं इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अलग से वीडियो बनाओ lead generation फॉर्म के लिए, अच्छे फॉर्म के लिए, ताकि हम ज़्यादा ज़्यादा जो है कन्वर्जन ले सकें। तो उसके लिए मैं आपके लिए प्रॉपर एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने व्हाट्सअप मैसेज के लिए ट्वेंटी पैसे मैसेज के लिए बनाया हुआ था। यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन लिखा, what's your business name, then यहाँ पे email address, phone number, then review screen और डन, ठीक है। तो मैंने इस तरह से बनाया था एड, मैं इसको पब्लिश कर दूंगा, हमारा एड जो है पब्लिश हो जाएगा। कौन सा एड जी? Carousel ad. सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो पे, थैंक यू.